आपके लिए एक और इंट्रस्टेट वीडियो लेकर आएं वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आएं तो मेरे चैनल को लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को प्रेस करना ना भूल ताने की आने वाली वीडियो की नौटिफीकेशन सबसे पहले आपके पास ऊचे यूजे और वूड का कहां कहां प्रेसी रहे जिस हिंदी वाक्य की कियर्य के अंत मे ता होगा प्रति averaging या पत्यादी रहे उस किरिया का अनुवाद वुड में होगा सभी सबजेक्ट के साथ वुड का प्रियोक क्या जाता है ही, शी, इत, नाम, शाम, नेहा, सीमा सभी यह सबजेक्ट है इनके साथ वुड यूज होगा वुड का प्रियोक सीखे अब मैंने कुछ example लिये would के सेरी latest sentence is Ram would drink tea Ram would not drink tea would Ram drink tea why would Ram drink tea subject अब कैसे यूस होगा वो सीखेंगे subject plus would plus代va की first form plus object person, singular and prurler First person, second person and third person First person, मैं चाय पीता हूँगा I would drink tea हम लोग चाय पीते हूँगे We would drink tea Second person, आप चाय पीते हूँगे You would drink tea आप लोग चाय पीते हूँगे You would drink tea Third person, वे राम चाय पीता होगा He, she, it, राम वोड ड्रिंक टी वे लोग चाय पीते हूँगे They, the boys would drink tea और मैंने कुछ sentences भी लिये हैं इस related words है First sentence is आप प्रते दिन कड़ी मैनत करते हूँगे You would work hard daily Second is, लड़के वहां रोज जाते हूँगे The boys would go there daily The boys would go there daily The boys would go there daily Third is, श्याम कृष्णा को जानता होगा श्याम वोड नो क्रिष्णा श्याम कृष्णा को जानता होगा श्याम वोड नो क्रिष्णा Fourth is, आप ये काम करते हूँगे You would do this work Fifth is, आप लोग वयायाम करते हूँगे You would take exercise Sixth is, वे दवा लेता होगा He would take medicine वे दवा लेता होगा He would take medicine Seventh is, बच्चे रोज स्कूल जाते हूँगे The children would go to school daily 38, वे तुम्हे पसंद करती होगी She would like you She would like you Ninth is, आप उससे मिलते हूँगे You would meet him आप उससे मिलते हूँगे You would meet him Tenth is, लड़के वहाँ अंग्रेजी सीखते हूँगे The boys would learn English, they are The boys would learn English, they are अब हम इसके negative sentence में यूज़ करेंगे Would का subject, प्लास वूड, प्लास नॉट, प्लास वर्व की फ़र्श्ट फ़र्व की फ़र्श्ट फ़र्व आईगी देली, लड़के वहाँ रोज नहीं जाते हूँगे The boys would not go, they are daily The boys would not go, they are daily Third is, शाम किष्णा को नहीं जानता होगा शाम वोड नॉट, नो, कृष्णा शाम किष्णा को नहीं जानता होगा शाम वोड नॉट, नो, कृष्णा आप ये काम नहीं करते हूंगे You would not do this work आप ये काम नहीं करते हूंगे You would not do this work You would not do this work Fifth is, आप लोग वयाम नहीं करते हूंगे You would not take exercise 6th is, वे दबा नहीं लेता होगा He would not take medication वे दव नहीं लेता होगा, he would not take medication. सावंती स, बच्चे रोज स्कूल नहीं जाते होंगे, the children would not go to school daily. बच्चे रोज स्कूल नहीं जाते होंगे, the children would not go to school daily. एरती स, वे तुम्हें पसंद नहीं करती होगी, she would not like you. वे तुम्हें पसंद नहीं करती होगी, she would not like you. नाइन्थ इस, आप उससे नहीं मिलते होंगे, you would not meet him. तैन्थ इस, लड़के वहां अंग्रेजी नहीं सीखते होंगे, the boys would not learn English there. अब हम would का इंट्रोगेटिव संदेंस में यूज करेंगे, देख लेते हैं कैसे यूज होगा इंट्रोगेटिव संदेंस में would का? वोड प्लस सब्जेक्ट प्लस नॉट प्लस वर्व की फर्स्ट फॉर्म प्लस अब्जेक्ट सबसे बहले वोड आएगा, फिर प्लस में सब्जेक्ट, प्लस में नॉट प्लस वर्व की फर्स्ट फॉर्म प्लस अब्जेक्ट. first sentences is क्या वे लोग प्रते दिन कड़ी मैनत करते हुँगे सबसे बहले हम simple उसमें बना रहे है इंट्रोगिटिक फिन निगेटिब में बनाएंगे क्या वे लोग प्रते दिन कड़ी मैनत करते हुँगे would they work hard daily second is क्या लड़के वहां रोज जाते हुँगे would the boys go there daily क्या लड़के वहां रोज जाते हुँगे would the boys go there daily would the boys go there daily क्या सबीना सीमा को जानती होगी would the सबीना no सीमा क्या सबीना सीमा को जानती होगी would सबीना no सीमा fourth is क्या वे लोग ये काम करते हुँगे would they do this work क्या वे लोग यह काम करते हुँगे, वुड्धे डू दिस वर्ख, वुड्धे डू दिस वर्ख, फिफ्थी क्या वे लोग वह हाम करते हुँगे, वुड्धे टेक एक्सोसाइज, क्या वे लोग वह हाम करते हुँगे, वुड्धे टेक एक्सोसाइज, क्या वे दवा नह जह लेता होगा वुढ़ ही नौट टेग मैडिस्जन मुड़ की टेख इनियरी नाट टेक मेडीशन सेवं तीस क्या दाइड चल्डेन ऊट गो टूर्ट अंर। मुठ चल्डन मुथ्ट॥ उन्हाति देली यर्थी क्या पाक्ष्ट उस्साध करें नहीं क्या बच्चे उनसे नहीं मिलते होंगे 9. क्या वे तुमसे तुम्हें पसंद नहीं करती होगी वूट शी नॉट लाइक यू क्या वे तुम्हें पसंद नहीं करती होगी वूट शी नॉट लाइक यू वूट शी नॉट लाइक यू तैं तीस क्या लड़के वहां अंग्रेजी नहीं सीखते होंगे वूट दा बॉइज नॉट लान इंग्लिज देया अब हम WH family में would का यूज़ करेंगे, अब कैसी यूज़ करेंगे, देख लेते हैं, when, why, how, and etc. When, why, how, plus would, plus subject आएगा पहले, plus not, plus बार्वर की first form, plus object. First sentence is, आप प्रति दिन कड़ी मैनत कैसे करते होंगे? अब हम WH family सबसे पहले लेंगे, helping बर, then subject. How would you work hard daily? आप प्रति दिन कड़ी मैनत कैसे करते होंगे? How would you work hard daily? Second is, लड़के वहां रोच क्यों जाते होंगे? Why would the boys go there daily? Third is, सबीना सीमा को कैसे जानती होगी? How would सबीना know सीमा? Fourth is, आप ये काम कैसे करते होंगे? How would you do this work? Fifth is, आप लोग वहां कब करते होंगे? When would you take exercise? आप लोग वहां कब करते होंगे? When would you take exercise? Sixth is, वे दवग क्यों नहीं लेता होगा? Why would he not take medication? Why would he not take medication? Seventh is, बच्चे रोज स्कूल क्यों नहीं जाते होंगे? Why would the children not go to school daily? बच्चे रोज स्कूल क्यों नहीं जाते होंगे? Why would the children not go to school daily? Eighth is, वे तुम्हें पसंद कैसे नहीं करती होगी? How would she not like you? वे तुम्हें पसंद कैसे नहीं करती होगी? How would she not like you? Ninth is, आप उससे कहां नहीं मिलते होंगे? Where would you not meet him? आप उससे कहां नहीं मिलते होंगे? Where would you not meet him? Where would you not meet him? Tenth is, लग्यां वहां अंग्रेजिन कब नहीं सीखती होंगी? When would the girls not learn English there? When would the girls not learn English there? When would the girls not learn English there? उमीद है मेरी वीडियो आपको अच्छे लगी होगी? आपको वीडियो कैसे लगी? कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना है फ्रेंड्स If you like the video, so don't forget like, share and subscribe my channel and hit the bell icon और अपने फ्रेंड्सों के साथ share करना ना भूलना Thank you for watching my video